आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अगला का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अगला का अर्थ समझते हैं। अगला का अर्थ होता है अगले क्रम में या आगे आने वाला, यानी कि कोई चीज़ किस चीज़ से आगे होती है तो उसको हम अगला कहते हैं। तो अगला का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा पिछला, और पिछला का अर्थ होता है पूर्व या पहले का, यानी कि जैसे हम कहें कि पाँच से अगला नंबर छः होता है और पाँच से पिछला नंबर जो है वो चार होता है। तो आइए अब हम अगला और पिछला को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप कह सकते हैं कि अगले सप्ताह वह विदेश यात्रा पर जाएगा, या फिर आप कह सकते हैं कि उसने अगले साल के लिए नई योजनाएं बनाई हैं। और पिछला के लिए आप कह सकते हैं पिछले साल की घटनाएं याद आती हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि उसने पिछले सप्ताह ही यह पुस्तक पढ़ी थी।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।